हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों Uttarakhand Test Series पार्ट 106 के बारे में। और उत्तराखंड की यह टेस्ट सीरीज दोस्तों हमारी उत्तराखंड पोस्टमार्टम क्लासेस नाम से जानी जाती है। और आपके उत्तराखंड के आगामी सभी एग्जाम्स, पटवारी, पुलिस, एसआई, बंदी रक्षक, लेखपाल, कनिष्ठ सहायक, सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण दोस्तों सीरीज है। अगर आपने इससे पहले के 105 पार्ट्स नहीं देखे हुए हैं तो आप प्ले लिस्ट पर जाकर के फोल्डर बना हुआ है वहाँ पे उत्तराखंड पोस्टमार्टम क्लासेस करके वो सारे पार्ट्स जरूर देख लीजिएगा दोस्तों। आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारे पार्ट्स बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। इसी के साथ दोस्तों वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी वीडियो को जरूर शेयर करें। और दोस्तों अगर आप उत्तराखंड के आगामी एग्जाम से तो प्रैक्टिस सेट के बैच से जुड़ना चाहते हैं या ऑनलाइन कोर्सेज से जुड़ना चाहते हैं या उत्तराखंड की दोस्तों हमारी एक special topic wise test series है उससे जुड़ना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy trick को डाउनलोड करके भी जुड़ सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो को। तो 105 पार्ट में दोस्तों मैंने आपको 30 तक के प्रश्नों के बारे में बता दिया था। लास्ट क्वेश्चन हमारा यथा सत्य का चयन कीजिए और दो क्वेश्चन मैंने आपको होमवर्क के लिए दिए थे और लगभग लगभग सभी दोस्तों ने इनके आंसर सही दिए हुए हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है दोस्तों आज का कि उत्तराखंड की सबसे लंबी नहर कौन सी है? ऊपरी गंगा नहर, शारदा नहर, काली नहर या फिर अलकनंदा नहर। तो बात करें दोस्तों उत्तराखंड की सबसे लंबी नहर के बारे में तो शारदा नहर को दोस्तों उत्तराखंड की सबसे लंबी नहर के रूप में जाना जाता है। और शारदा नहर को ही दोस्तों उत्तराखंड के साथ साथ ही उत्तर प्रदेश की भी सबसे लंबी नहर के रूप में जाना जाता है। और शारदा नहर दोस्तों इसकी कुल लंबाई अगर उत्तर प्रदेश को जोड़ के मानी जाए तो बारह हज़ार तीन सौ अड़सठ किलोमीटर दोस्तों इसकी लंबाई मानी जाती है, इसकी सारी शाखाओं को जोड़ के, ठीक है। और यह उत्तर प्रदेश तथा नेपाल सीमा के समीप से यह नहर हमारी निकाली गई है, जो कि उत्तराखंड के बनबसा नामक स्थान से निकाली गई है शारदा नहर, ठीक है। तो टनकपुर बनबसा के पास से यह नहर निकाली गई है। और शारदा नहर का निर्माण कार्य कब शुरू हुआ था? 1920 में दोस्तों शारदा नहर का निर्माण कार्य शुरू हुआ था और 1928 में ये दोस्तों हमारी नहर बनकर पूर्ण हुई थी। तो उत्तराखंड की सबसे लंबी नहर कौन सी है? शारदा नहर है दोस्तों, ठीक है। और काली नदी को ही दोस्तों जब ये काली नदी टनकपुर के आसपास के क्षेत्र में प्रवेश करती है, नेपाल सीमा के आसपास के क्षेत्र में प्रवेश करती है, तब इसी काली नदी को शारदा नदी के नाम से जाना जाता है और इसी शारदा नदी से हमारी शारदा नहर निकाली गई है। अगर बात करें काली नदी तंत्र के बारे में या शारदा नदी तंत्र के बारे में दोस्तों, तो उत्तराखंड का सबसे पूर्वी नदी तंत्र हमारा काली नदी तंत्र या शारदा नदी तंत्र के नाम से जाना जाता है। और काली नदी या शारदा नदी का उद्गम स्थल दोस्तों जैक्सर पर्वत श्रेणी के लिपुलेख दर्रे के आसपास स्थित दोस्तों काला पानी नामक स्थान से माना जाता है। वहीं पर व्यास आश्रम है, वहाँ काला पानी नामक स्थान से हमारी काली नदी का उद्गम होता है। इसी को फिर चंपावत के आगे टनकपुर के आसपास वाले क्षेत्रों में शारदा नदी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और फिर शारदा की हमारी कई सारी बड़ी नदियां हैं और फिर शारदा नदी से ही हमारी एक नहर निकाली गई, शारदा नहर, जो कि उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है। तो उत्तराखंड की सबसे लंबी नहर कौन सी है? शारदा नहर आपका आंसर हो जाएगा। अब दोस्तों यहीं से आपसे प्रश्न इस प्रकार का भी पूछा जा सकता है कि उत्तराखंड की सबसे पुरानी नहर कौन सी है, यानी कि सबसे पहली नहर उत्तराखंड की दोस्तों कौन सी है? तो वह है दोस्तों ऊपरी गंगा नहर। ऊपरी गंगा नहर दोस्तों उत्तराखंड की सबसे पहली नहर है, आपको यह भी याद रखना है। अगर हम ऊपरी गंगा नहर की बात करें तो ये कहाँ से निकाली गई है दोस्तों? तो हरिद्वार से दोस्तों ऊपरी गंगा नहर निकाली गई है। और ऊपरी गंगा नहर का जो निर्माण है दोस्तों यह अठारह सौ में किया गया था और अठारह सौ चौवन में जाके इस नहर का निर्माण कार्य पूरा हुआ था। अठारह सौ बयालीस से अठारह सौ चौवन तक हमारा अठारह सौ बयालीस में कार्य स्टार्ट हुआ था और अठारह सौ चौवन में जाकर इस नहर का कार्य पूरा हुआ था। कहीं कहीं आपको अठारह सौ अड़तालीस भी देखने को मिलेगा, ठीक है। ऊपरी गंगा नहर की जो परिकल्पना है वह दोस्तों किसने करी थी? गवर्नर थॉमसन के द्वारा ऊपरी गंगा नहर की परिकल्पना की गई थी और यह हरिद्वार से निकाली गई है। हरिद्वार से कानपुर तक यह ऊपरी गंगा नहर निकाली गई है और यह उत्तराखंड राज्य की सबसे पुरानी नहर है ऊपरी गंगा नहर, ठीक है। और दोस्तों ऊपरी गंगा नहर को अगर बात करें स्थापित करने का सही किसको जाता है? प्रोबी कार्टले को जाता है दोस्तों, ठीक है। इसी कारण प्रोबी कार्टले को दोस्तों आधुनिक भगीरथ की संज्ञा भी दी जाती है। आधुनिक भगीरथ की संज्ञा भी प्रोबी कार्टले को ही दी जाती है, ठीक है। अलकनंदा नहर, अलकनंदा नदी दोस्तों आपको बताइए सतोपंथ ग्लेशियर चमोली से हमारी अलकनंदा नदी निकलती है। काली नदी और शारदा नदी का मैंने आपको बता दिया। ऊपरी गंगा नहर हरिद्वार जिले से निकाली गई है और गंगा से ही यह ऊपरी गंगा नहर निकाली गई है। याद रखना है दोस्तों आपको इतने पॉइंट, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी शारदा नहर। अगले प्रश्न की बात करते हैं, टॉम कॉरियट ने हरिद्वार को क्या कहा था? तो हरिद्वार की बात करें दोस्तों तो हरिद्वार जनपद की स्थापना हमारी उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई थी। उसके बाद में दोस्तों दो हज़ार में इसे उत्तराखंड में शामिल कर दिया गया था, ठीक है। और आपने पढ़ा होगा जॉर्ज कमेटी की सिफारिश पर हरिद्वार तथा उधम सिंह नगर जनपद को उत्तराखंड में शामिल किया गया था, ठीक है। और डेट की बात करें तो अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठासी को दोस्तों हमारा हरिद्वार जनपद का गठन हुआ था, ठीक है। और हरिद्वार जनपद को दोस्तों बाद में सहारनपुर मंडल के अकॉर्डिंग हरिद्वार जनपद का गठन किया गया था। उसके बाद इसे सहारनपुर मंडल से ही उत्तराखंड में शामिल किया गया था। तो प्रश्न एग्जाम में ही पूछा जाता है कि उत्तर हरिद्वार जनपद को किस मंडल से उत्तराखंड में शामिल किया गया, तो सहारनपुर मंडल से उत्तराखंड में इसे शामिल किया गया। हरिद्वार को ही दोस्तों उत्तर भारत का केदल कहा जाता है, गंगा द्वार कहा जाता है, चारों धामों का प्रवेश द्वार कहा जाता है, माया क्षेत्र कहा जाता है, तीर्थ स्थलों का प्रवेश द्वार कहा जाता है, सेतु नगर, मायापुरी, हरिद्वार, हरिद्वार, कपिला, गंगा द्वार, खांडव वन, भरतहरि वन, ब्रह्मकुंड आदि नामों से हमारा हर की पैड़ी आदि नामों से हमारा हरिद्वार को जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रश्न क्या है कि टॉम कारियट ने हरिद्वार को क्या कहा था? तो देखिए गंगाद्वार, मायापुरी, शिव की राजधानी और संतनगरी, ये सभी हरिद्वार के ही दोस्तों उपनाम है, जिसमें से टॉम कॉरियट ने हरिद्वार को शिव की राजधानी कह के संबोधित किया था। जहांगीर के कार्यकाल में दोस्तों पहला यूरोपीय यात्री टॉम कारियट हरिद्वार आता है और इसने हरिद्वार को शिव की राजधानी कहा है। क्या कहा है? शिव की राजधानी। गंगाद्वार भी इसी को कहा जाता है, हरिद्वार को मायापुरी भी कहा जाता है दोस्तों, संतनगरी भी हरिद्वार को ही कहा जाता है। एक और प्रश्न दोस्तों एग्जाम में पूछा जाता है कि गोरखा काल में दासों के बिक्री केंद्र के रूप में कौन से क्षेत्र को जाना जाता था? तो गोरखा काल में दासों के बिक्री केंद्र के रूप में भी दोस्तों हरिद्वार को ही जाना जाता है। हरिद्वार में ही दासों का बिक्री केंद्र हुआ करता था, ठीक है। महात्मा गांधी जी हरिद्वार की यात्रा पर आए थे। उत्तराखंड में सबसे सर्वप्रथम उन्नीस सौ पंद्रह में दोस्तों महात्मा गांधी जी हरिद्वार की यात्रा पर ही आए थे। उत्तराखंड की पहली यात्रा भी उन्होंने उन्नीस सौ पंद्रह में करी थी। स्वामी श्रद्धानंद जी से मिलने उन्नीस सौ पंद्रह में हमारा उत्तराखंड के हरिद्वार में आए थे, ठीक है। ये आपको याद रखना है। हरिद्वार को ही दोस्तों चीनी यात्री वेनसांग ने क्या कहा है? मो you लो। क्या कहा है? मो you लो कहा है दोस्तों, मो you लो कहा है। और चीनी यात्री वेनसांग ने ही दोस्तों, जिसे हम युआन चुआन के नाम से भी जानते हैं, इसमें जो हरिद्वार जनपद में नदी बहती है गंगा, गंगा नदी को इसने महाभद्रा कहकर भी संबोधित किया है, ठीक है। आईने अकबरी में भी दोस्तों हमें हरिद्वार का वर्णन मिलता है और आईने अकबरी के अकॉर्डिंग ही हमें दोस्तों यह पता चलता है कि अकबर की रसोई में जो खाना बनता था वह हरिद्वार के गंगा जल से ही अकबर की रसोई में खाना बना करता था। यह हमें आईने अकबरी से पता चला है, ठीक है।
बाकी दोस्तों हरिद्वार जनपद के बारे में और भी कई सारे फैक्ट हैं। कपिला कहा जाता है हरिद्वार को, कपिल मुनि का यहाँ पर आश्रम था। और हरिद्वार कहा जाता है जो केदारनाथ जाने वाले यात्री होते हैं, हर हर महादेव से जोड़कर इसे हरिद्वार कहते हैं। जो वैष्णव संप्रदाय से होते हैं उसे हरिद्वार कहते हैं। और हर की पैड़ी हरिद्वार का ही एक प्राचीन नाम माना जाता है, जिसका जीर्णोद्धार राजा मान सिंह के द्वारा कराया गया था, जो कि अकबर के ही मंत्री थे, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट दोस्तों आप लोगों को याद रखने हैं। और जब हरिद्वार जनपद का गठन हुआ था उस टाइम पे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? वो थे नारायण दत्त तिवारी। उत्तर भारत का केरल भी हरिद्वार को ही कहा जाता है। उत्तराखंड राज्य में सर्वाधिक ग्रामीण आबादी वाला जिला भी दोस्तों हरिद्वार ही है। जनसंख्या की दृष्टि से सर्वाधिक जनसंख्या वाला जनपद भी दोस्तों हरिद्वार ही है। और राज्य का सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला जनपद भी दोस्तों हरिद्वार ही है। सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला जनपद भी दोस्तों हरिद्वार ही है। सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला भी दोस्तों हरिद्वार ही है। इतने पॉइंट आपको डायरेक्टली याद रखने हैं। और सबसे अधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला भी दोस्तों हमारा हरिद्वार ही है। और राज्य में सबसे अधिक विधानसभा सीट वाला जिला, जहां पर हमारी ग्यारह विधानसभा सीटें हैं, वह भी हरिद्वार ही है। इतने पॉइंट आपको दोस्तों हरिद्वार से डायरेक्टली याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो हरिद्वार का लगभग लगभग पूरा पोस्टमार्टम हो गया है। आंसर हो जाएगा सीयू की राजधानी। अगला हमारा दोस्तों तीसरा प्रश्न है आज का, उत्तराखंड के कितने जिलों की सीमा पड़ोसी देशों को छूती है? तो इसके लिए दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारी ये उत्तराखंड परीक्षा वाली वाली सीरीज भी चल रही है, जिसमें उत्तराखंड का भूगोल मैंने आपको कंप्लीटली करा दिया है, तो आप वो वीडियो भी अपना जरूर देख लीजिएगा। सारी वीडियो उन्नीस पार्ट दोस्तों परीक्षा वाली वाली सीरीज में हो चुके हैं, उनको आप देख लीजिएगा। यहाँ पर इसका आंसर बताता हूँ। उत्तराखंड के कितने जिलों की सीमा पड़ोसी देशों को छूती है? तो उत्तराखंड के पांच जिलों की सीमा दोस्तों पड़ोसी देशों को छूती है। उत्तराखंड दो देशों के साथ में अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है, तिब्बत यानी कि चीन, चाइना, ठीक है, चीन और नेपाल के साथ में। चीन के साथ में उत्तराखंड के तीन जिले अपनी सीमा बनाते हैं और नेपाल के साथ में भी उत्तराखंड के तीन जिले अपनी सीमा बनाते हैं। लेकिन इन चीन और तिब्बत मतलब चीन और नेपाल दोनों से सीमा बनाने वाला एक जिला हमारा कॉमन है, वो है पिथौरागढ़ जनपद, ठीक है। पिथौरागढ़ जनपद सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला जिला है, जो कि चीन और नेपाल दोनों के साथ में अपनी सीमा साझा करता है। तो पांच जिले कौन कौन से हैं दोस्तों? उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, चंपावत और उधम सिंह नगर जनपद। ये पांच जनपद दोस्तों ऐसे हैं जो कि पड़ोसी देशों के साथ में अपनी सीमा बनाते हैं, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाले पांच जनपद कौन कौन से हैं? वो है उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, चंपावत और उधम सिंह नगर। ये आपको याद रखना है। और सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनती है किसकी दोस्तों? हमारा पिथौरागढ़ जनपद की, ठीक है। चीन या तिब्बत के साथ में अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाले जिले हैं उत्तरकाशी, चमोली और पिथौरागढ़, ठीक है। और वहीं दोस्तों नेपाल के साथ में अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाले जिले हैं पिथौरागढ़, चंपावत और उधम सिंह नगर। याद रखना है दोस्तों आपको ये पॉइंट, ठीक है। दो देशों के साथ में अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं और दो राज्यों के साथ में ही हम अपने अंतर्राज्यीय सीमा भी बनाते हैं, उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पाँच। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों चौंतीसवां, कटारमल सूर्य देवता मंदिर और मजख्याली बुग्याल गोल्फ ग्राउंड कहाँ स्थित है? चमोली, उत्तरकाशी, पिथौरागढ़ या फिर अल्मोड़ा में, ठीक है। तो कटारमल सूर्य देवता मंदिर तथा मजख्याली बुग्याल या गोल्फ ग्राउंड दोस्तों हमारा कहाँ पे स्थित है? यह अल्मोड़ा में स्थित है हमारा कटारमल सूर्य देवता मंदिर, ठीक है। कटारमल सूर्य देवता मंदिर दोस्तों अल्मोड़ा में स्थित है और इस मंदिर का निर्माण किसने कराया था? कटारमल देवता के द्वारा ही, या सॉरी जो कटारमल राजा थे, कत्यूरी राजा जो कटारमल थे, उनके द्वारा कटारमल सूर्य देवता मंदिर का निर्माण कराया गया था। उत्तराखंड का सबसे बड़ा सूर्य मंदिर के रूप में कटारमल सूर्य देवता मंदिर को दोस्तों जाना जाता है। इसी को दोस्तों बड़ादित्य सूर्य मंदिर के नाम से भी जाना जाता है और बुढ़ादित्य सूर्य मंदिर के नाम से भी दोस्तों कटारमल सूर्य देवता मंदिर को ही जाना जाता है, जो कि अल्मोड़ा जनपद में स्थित है और कोसी नदी के किनारे पर दोस्तों हमारा यह कटारमल सूर्य देवता मंदिर स्थित है। याद रखना है दोस्तों एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बार दोस्तों कटारमल सूर्य देवता मंदिर से एग्जाम में प्रश्न पूछा जा चुका है। कहाँ पे स्थित है कटारमल सूर्य देवता मंदिर? अल्मोड़ा में स्थित है, ठीक है। और अल्मोड़ा में ही दोस्तों हमारा रूपचंद के द्वारा या रुद्रचंद के द्वारा बनाया गया रामशिला मंदिर भी स्थित है। अल्मोड़ा में ही हमारा नंदा देवी मंदिर भी स्थित है। अल्मोड़ा में ही गणनाथ मंदिर भी स्थित है। शाही देवी मंदिर भी दोस्तों अल्मोड़ा में स्थित है। राम पादुका तीर्थ अल्मोड़ा में स्थित है, ठीक है। और त्रिपुरा देवी मंदिर अल्मोड़ा में स्थित है। जागेश्वर मंदिर हमारा अल्मोड़ा में स्थित है, ठीक है। और जो एक कटारमल सूर्य देवता मंदिर है, इसके बारे में दोस्तों आपको एक पॉइंट याद रखना है। उत्तराखंड शैली में इस मंदिर का निर्माण हुआ है। किस शैली में? उत्तराखंड शैली में कटारमल के द्वारा यह मंदिर बनाया गया है। कोसी नदी के किनारे यह स्थित है। और कटारमल सूर्य देवता मंदिर का जीर्णोद्धार किसने कराया था दोस्तों? तो बाज बहादुर चंद के द्वारा कटारमल सूर्य देवता मंदिर का जीर्णोद्धार कराया गया था, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों विभांडेश्वर मंदिर, विभांडेश्वर मंदिर दोस्तों जिसे उत्तर का काशी कहा जाता है, यह भी दोस्तों हमारा अल्मोड़ा जनपद में ही स्थित है। मनीला देवी मंदिर अल्मोड़ा में ही स्थित है। दूनागिरी माता का मंदिर दोस्तों अल्मोड़ा में ही स्थित है। तो ये कुछ दोस्तों प्रसिद्ध मंदिर है अल्मोड़ा के, जो कि आपको याद रखने हैं। इसके अलावा भी दोस्तों अल्मोड़ा में कई सारे मंदिर है, लेकिन फिलहाल आप इतने ही मंदिर याद रखिए जो कि आपके लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। अब मचक्याली बुग्याल और गोल्फ ग्राउंड भी दोस्तों हमारा कहाँ पे स्थित है? अल्मोड़ा में ही स्थित है। बिनसर नामक पर्यटक स्थल अल्मोड़ा में ही स्थित है। ब्राइट एंड कॉर्नर नामक स्थल अल्मोड़ा में स्थित है। और हमारा बात करें सोमेश्वर हमारा अल्मोड़ा जनपद में स्थित है, जिसकी स्थापना सोमचंद के द्वारा की गई थी। जिस उत्तराखंड में दोस्तों मंदिरों की नगरी नाम से जाना जाता है द्वाराहाट, ये भी अल्मोड़ा में स्थित है। रानीखेत दोस्तों, रानीखेत सबसे प्रसिद्ध पर्यटक स्थल के रूप में जाना जाता है। कुमाऊं रेजिमेंट का मुख्यालय जो कहा जाता है, यह भी हमारा अल्मोड़ा जनपद में ही स्थित है। और अल्मोड़ा जनपद की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ इक्यानवे में अल्मोड़ा जनपद की स्थापना हुई थी, ठीक है। और अल्मोड़ा के इतिहास के बारे में दोस्तों बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम कभी बाद में बात करेंगे। और अल्मोड़ा जो जनपद है मुख्यतः हमारा कोसी और सुयाल नदी के तट पर स्थित है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और अल्मोड़ा को बसाने का श्रेय दोस्तों भीष्मचंद को जाता है, ठीक है। भीष्मचंद के द्वारा अल्मोड़ा को बसाया गया था और भीष्मचंद के द्वारा ही अल्मोड़ा में खगमरा का किला बनाया गया था। इसी कारण अल्मोड़ा को खगमरा कोट नाम से भी जाना जाता है। अल्मोड़ा को ही आलमनगर नाम से जाना जाता है। और उसके बाद में भीष्मचंद के बाद में उसके दत्तक पुत्र दोस्तों कल्याण चंद के द्वारा यहाँ पे अल्मोड़ा में अपनी चंद राजवंश की राजधानी स्थानांतरित की गई थी, ठीक है। आलमनगर नाम से, राजापुर नाम से दोस्तों अल्मोड़ा को जाना जाता है। और अल्मोड़ा का नामकरण दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि किलमोड़ा नामक घास के कारण ही अल्मोड़ा, इसका नाम अल्मोड़ा पड़ा था। इसे दोस्तों मुसलमान लोग इस क्षेत्र को आलमनगर नाम से भी जानते थे, ठीक है। और राजापुर कहा जाता है, लाल मंडी का किला यहीं पर स्थित है, तल्ला महल का किला, मल्ला महल का किला और राजाओं की घाटी नाम से इसे जाना जाता है। पाली पछाऊ क्षेत्र, बैराट क्षेत्र सभी हमारा अल्मोड़ा जनपद में ही स्थित है। इतने पॉइंट दोस्तों आपको याद रखने हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं, मचक्याली बुग्याल भी हमारा अल्मोड़ा में ही स्थित है, ठीक है। और जो कालिका देवी एक मंदिर है वो भी दोस्तों रानीखेत के आसपास में अल्मोड़ा में स्थित है। और जो गांधी कुटी है दोस्तों यह भी हमारा अल्मोड़ा में ही स्थित है। झूला देवी मंदिर अल्मोड़ा में ही स्थित है, ठीक है। और विलियम डोगल्स ने जो रानीखेत के आसपास का मचक्याली बुग्याल वाला क्षेत्र है इसको दोस्तों विश्व का सर्वोत्तम हिल स्टेशन भी कहा था। ये पॉइंट भी आपको डायरेक्टली याद रखने हैं। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि प्रसिद्ध पाली गांव का युद्ध किन किन के बीच हुआ था? देवीचंद और प्रदीप शाह, हर्षदेव जोशी और मोहनचंद, हर्षदेव जोशी और ललित शाह और हर्षदेव जोशी या फिर जयकृत शाह। तो प्रसिद्ध पाली गांव का युद्ध जो था दोस्तों वह हर्षदेव जोशी और मोहनचंद के बीच में हुआ था। वैसे आप इस युद्ध को यह भी कह सकते हैं कि जो ये पाली गांव का युद्ध था यह दोस्तों प्रद्युम्न चंद और मोहन चंद के बीच में हुआ था या प्रद्युम्न शाह और मोहन चंद के बीच में हुआ था, क्योंकि हर्षदेव जोशी जो था दोस्तों वह चंद सेना का नेतृत्व कर रहे थे और प्रद्युम्न शाह उस टाइम पे राजा थे, ठीक है। तो प्रद्युम्न शाह और मोहन चंद के बीच में भी आप कह सकते हैं और हर्षदेव जोशी या मोहन चंद के बीच में दोस्तों यह पाली गांव या पालीग्राम का युद्ध हुआ था। और कब हुआ था ये पाली गांव का युद्ध दोस्तों? सत्रह सौ छियासी में दोस्तों पाली गांव का युद्ध हुआ था। आपको याद ही रखना है, यह प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है। पाली गांव का युद्ध कब हुआ था दोस्तों? यह हुआ था सत्रह सौ छियासी में दोस्तों पाली गांव का युद्ध हुआ था, इंपॉर्टेंट है। और किस किस के मध्य में हुआ था? मोहन चंद और प्रद्युम्न चंद के बीच में हुआ था। प्रद्युम्न चंद या प्रद्युम्न शाह आप कह सकते हैं, जिसका नेतृत्व दोस्तों हर्षदेव जोशी कर रहा था। और इस युद्ध में दोस्तों प्रद्युम्न शाह हार गया था, ठीक है। प्रद्युम्न शाह या हर्षदेव जोशी इस युद्ध में हार गया था। और प्रद्युम्न चंद या प्रद्युम्न शाह को ही दोस्तों हमारा उत्तराखंड का अंतिम राजा कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यह कुमाऊं में भी इसने शासन किया और गढ़वाल में भी इसने शासन किया। तो कुमाऊं और गढ़वाल दोनों में शासन करने के कारण इसे उत्तराखंड का अंतिम राजा कहा जाता है। वैसे अगर दोनों की बात करें चंद राजवंश के परिप्रेक्ष्य में, चंद राजवंश के अंतिम शासक के रूप में किसको जाना जाता है? महेंद्र चंद को जाना जाता है। और परमार राजवंश के अंतिम शासक के रूप में दोस्तों अगर वैसे बात करें तो प्रद्युम्न शाह को जाना जाता है। अठारह सौ चार में प्रद्युम्न शाह की मृत्यु हो गई थी खलुबड़ा के युद्ध में। और अगर टिहरी रियासत को भी जोड़ के देखें तो मानवेंद्र शाह को परमार राजवंश के या टिहरी रियासत के अंतिम शासक के रूप में जाना जाता है। लेकिन अगर प्रश्न पूछा जाएगा उत्तराखंड का अंतिम शासक कौन था जिसने कुमाऊं और गढ़वाल दोनों में दोस्तों शासन किया था, इसलिए प्रद्युम्न शाह को या प्रद्युम्न चंद को, क्योंकि चंद्र राजवंश में भी ये बैठा था प्रद्युम्न चंद नाम से और गढ़वाल में परमार राजवंश में भी ये प्रद्युम्न शाह नाम से राजगद्दी पर बैठा था, इसी कारण दोस्तों इसे उत्तराखंड का अंतिम राजा कहा जाता है। और पालीगांव का युद्ध दोस्तों हर्षदेव जोशी और मोहन चंद, यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाएगा। सत्रह सौ छियासी में दोस्तों पालीग्राम का युद्ध हुआ था, ठीक है। बाकी मोहन चंद आपको बताइए दोस्तों, चंद्र राजवंश के संस्थापक कौन थे? सोमचंद। चंद्र राजवंश में कुल कितने शासक हुए? बासठ शासक हुए। संस्थापक सोमचंद, अंतिम शासक कौन थे? बासठवें शासक महेंद्र चंद, ठीक है। और जो ये मोहन चंद था दोस्तों कौन से नंबर का शासक था? अट्ठावनवें नंबर का शासक था चंद्र राजवंश का। इसका पूरा नाम था क्या? मोहन सिंह रौतेला भी इसी को कहा जाता है, ठीक है। बाकी हर्षदेव जोशी कौन थे आपको बताइए? कुमाऊं का चाणक्य हर्षदेव जोशी को कहा जाता है, कुमाऊं नृप निर्माता कहा जाता है, उत्तराखंड का विभीषण कहा जाता है, अर्ल वार्विक ऑफ कुमाऊं नाम से भी हर्षदेव जोशी को ही जाना जाता है, ठीक है। और भी कई नामों से हर्षदेव जोशी को जाना जाता है, ठीक है। और इतने पॉइंट दोस्तों आपको मेनली याद रखने हैं, ठीक है। इससे पहले दोस्तों 1779 में भी एक युद्ध आप याद रख सकते हैं और किंग मेकर नाम से भी हर्षदेव जोशी को जाना जाता है। 1779 कि सत्रह सौ उन्यासी में भी दोस्तों एक बगवाली पोखर का युद्ध हुआ था, जो कि मोहन चंद और ललित कुमार शाह के बीच में होता है, ललितपति शाह के बीच में हुआ था, जिसमें ललित शाह जीत गया था। उसने अपने पुत्र प्रद्युम्न चंद, प्रद्युम्न शाह को फिर प्रद्युम्न चंद नाम से उत्तराखंड की गद्दी पर बैठाया था या कुमाऊं की गद्दी पर बैठाया था, ठीक है। तो और भी कई सारे पॉइंट है दोस्तों जो कि चंद्र राजवंश से संबंधित है, ये हम कभी बाद में बात करेंगे। स्पेशली यहाँ पर जो पाली गाँव का युद्ध था यह हर्षदेव जोशी और मोहन चंद के बीच में आपको याद रखना है, ठीक है। हर्षदेव जोशी के पिताजी का नाम कौन था? शिवदत्त जोशी था, ये भी आपको याद रखना है। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों, उसके बाद में लास्ट में एक और युद्ध आप रखिए, याद रखिएगा, हवाला बाग का युद्ध या हवल बाग का युद्ध दोस्तों कहाँ पे हुआ था? अल्मोड़ा के हवल बाग में दोस्तों हवला बाग का युद्ध हुआ था, जो कि गोरखाओं के मध्य में और किसके मध्य में हुआ था? चंद्र शासकों के मध्य में हुआ था, जिसमें चंदों के अंतिम शासक महेंद्र चंद की मृत्यु हो गई थी। मृत्यु तो क्या हुई थी दोस्तों, महेंद्र चंद हार गया था और भाग गया था वहाँ से, और उसके बाद में इस क्षेत्र में फिर गोरखाओं का आधिपत्य हो जाता है। तो हवलबाग का युद्ध याद रखना है, सत्रह सौ नब्बे में हवलबाग का युद्ध हुआ था, सत्रह सौ नब्बे में, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, नागथात मंदिर उत्तराखंड में कहाँ स्थित है? देहरादून, टिहरी, अल्मोड़ा या फिर पौड़ी गढ़वाल में, ठीक है। तो नागथात मंदिर दोस्तों उत्तराखंड में कहाँ स्थित है? देहरादून जनपद में दोस्तों हमारा नागथात मंदिर स्थित है, ठीक है। कहाँ पे? देहरादून जनपद में हमारा नागथात मंदिर स्थित है, ठीक है। अगर हम दोस्तों देहरादून जनपद की बात करें तो देहरादून जनपद की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? तो 1815 में दोस्तों हमारा देहरादून जनपद की स्थापना हुई थी। कब? 1815 में, ठीक है। और देहरादून दोस्तों आपको पता ही है उत्तराखंड की राजधानी भी है और सबसे महत्वपूर्ण जिला भी है उत्तराखंड के पॉइंट ऑफ व्यू से, जहाँ से एग्जाम में हमेशा से दोस्तों प्रश्न पूछे जाते रहे हैं, ठीक है। हर, देहरादून को ही द्रोण नगरी के नाम से जाना जाता है। देहरादून के प्राचीन नाम के रूप में पृथ्वीपुर को जाना जाता है दोस्तों। गुरु राम राय जी को देहरादून के संस्थापक के रूप में जाना जाता है, ठीक है। यहाँ पे गुरु राम राय जी के द्वारा गुरुद्वारा भी बनाया गया था और 1815 में हमारा हम ये कह सकते हैं कि देहरादून जनपद की स्थापना हुई थी, ठीक है। और फिर देहरादून जनपद को दोस्तों 1975 में गढ़वाल मंडल में स्थानांतरित किया गया था। और कौन से मंडल से लाया गया था? तो मेरठ मंडल से दोस्तों हमारा जो देहरादून जनपद है उसे उत्तराखंड में शामिल किया गया था। कब दोस्तों? 1975 में। ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। बाकी प्रश्न की बात करते हैं हम, नागथात मंदिर उत्तराखंड में कहाँ पे स्थित है? तो नागथात मंदिर जो है दोस्तों वह देहरादून जनपद में ही स्थित है, ठीक है। अब नागथात मंदिर के अलावा दोस्तों खुड़बुड़ा का युद्ध हमारा देहरादून में ही हुआ था, ठीक है। जो गुरुराम राय गुरुद्वारा है वो भी दोस्तों हमारा देहरादून में ही स्थित है, ठीक है। उत्तराखंड की जो राजधानी है दोस्तों, मुख्य राजधानी वह देहरादून में ही स्थित है। देहरादून को ही वन नगर या सैनिक नगर या फिर लीची नगर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और जो हमारे प्रमुख जो संस्थान है आप ये कह सकते हैं, जैसे कि forest research institute of India F R I Dehradun में ही स्थित है। और भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय भी दोस्तों हरिद्वार में ही स्थित है, सॉरी देहरादून में ही स्थित है, ठीक है। देहरादून में दोस्तों एक जू है जो कि सबसे फेमस जू के नाम से जाना जाता है, आसन वेटलैंड सेंटर, ये भी दोस्तों हमारा देहरादून में ही स्थित है, ठीक है। चक्राता इसे दोस्तों पहाड़ों का राजा कहा जाता है, देहरादून में स्थित है। और साक्षरता की दृष्टि से उत्तराखंड में प्रथम जो स्थान है वह देहरादून जनपद का ही है, ठीक है। मोहंड पास दर्रा जो है दोस्तों वह हमारा देहरादून में ही स्थित है। खलंगा स्मारक दोस्तों ये भी हमारा देहरादून में ही स्थित है, ठीक है।
और आसन नदी का जो क्षेत्र है दोस्तों ये भी हमारा देहरादून में ही स्थित है। कालसी नामक जो क्षेत्र है वह देहरादून में ही स्थित है, ठीक है। संतला देवी मंदिर देहरादून में ही हमारा स्थित है दोस्तों। और डांट काली मंदिर काफ़ी फेमस मंदिर है, डांट काली मंदिर भी देहरादून में ही स्थित है दोस्तों। टपकेश्वर महादेव मंदिर ये भी दोस्तों हमारा देहरादून में ही स्थित है। माल देवता का जो प्रसिद्ध मंदिर है ये भी देहरादून में ही स्थित है, ठीक है। और कालसी नामक जो स्थान है वो भी देहरादून में ही स्थित है। और अशोक का कालसी शिलालेख आप लोगों ने पढ़ा होगा। इसी के साथ साथ में जो हमारे प्रमुख विभाग है दोस्तों, जैसे कि आईएमए हो गया, भारतीय सैन्य संस्थान हो गया, एफआरआई हो गया, forest research institute of India हो गया, बाकी यूके ट्रिपल सी हो गया, उत्तराखंड जल विद्युत निगम हो गया, जो अधिकतर जो हमारे दोस्तों उत्तराखंड के संस्थान हैं वह सभी हमारा हरिद्वार जनपद में, सॉरी देहरादून जनपद में स्थित है, देहरादून में, ठीक है। तो गलती से हरिद्वार हो जा रहा है, तो आपको ये सभी चीज़ें जो मैंने बताई यह देहरादून में ही स्थित है। फिलहाल दोस्तों इतनी चीज़ें बात करते हैं देहरादून के बारे में। अब चीज़ें तो जैसे दोस्तों बहुत सारी होती हैं, लेकिन फिलहाल इतना ही आप याद रखें कि जो जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं देहरादून जनपद के संबंध में, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, बगौली डैम किस नदी पर स्थित है? मंदाकिनी, अलकनंदा, काली या फिर पिंडर? तो जो बगौली डैम है दोस्तों यह पिंडर नदी पर स्थित डैम है, क्या? बगौली डैम, ठीक है। और देहरादून में एक और पॉइंट याद रखिएगा, चंद्रबणी मंदिर, ठीक है, चंद्रबणी या चंद्रबनी, ठीक है, चंद्रबदनी नहीं, चंद्रबदनी टिहरी में है, चंद्रबनी या चंद्रबणी मंदिर कहाँ है? वह देहरादून में स्थित है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है दोस्तों, बगौली डैम किस नदी पर स्थित है? तो पिंडर नदी पर दोस्तों हमारा बगौली डैम स्थित है, ठीक है। पिंडर नदी पर ही दोस्तों बगौली डैम हो गया, पडली डैम हो गया, या पडली परियोजना हो गया, बगौली परियोजना हो गया, या फिर देवसारी परियोजना, यह हमारा कहाँ स्थित है? पिंडर नदी पर ही स्थित है, ठीक है। पिंडर नदी का उद्गम कहाँ से होता है? पिंडारी ग्लेशियर, पिंडारी ग्लेशियर बागेश्वर से दोस्तों पिंडर नदी का उद्गम होता है। और पिंडर नदी दोस्तों कर्णप्रयाग नामक स्थान पर दोस्तों किससे मिलती है? अलकनंदा तथा पिंडर नदी का संगम कहाँ पे होता है? यह कर्णप्रयाग नामक स्थान पे होता है। और इसी पिंडर नदी को जो पिंडारी ग्लेशियर से निकलती है इसी को कर्णगंगा नाम से भी जाना जाता है। और पिंडर नदी पर ही दोस्तों हमारा देवसारी परियोजना, बगौली परियोजना और पाडली परियोजना स्थित है, ठीक है। ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है। और एक और प्रश्न दोस्तों इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम में पूछा गया है, पिंडर को अविरल रहने दो या पिंडर को अविरल बहने दो, हमें सुरक्षित रहने दो, यह नारा किस घाटी के लिए प्रयोग हुआ है? तो पिंडर घाटी के लिए प्रयोग हुआ है। पिंडर नदी दोस्तों निकलती भले ही पिंडारी ग्लेशियर बागेश्वर से है, लेकिन इसका जो मुख्यतः प्रवाह क्षेत्र है वह चमोली जनपद में पड़ता है, ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। बाकी आटागाड़ा नामक इस, जो सहायक नदी है यह भी पिंडर की सहायक नदी है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो पिंडर का उद्गम पिंडारी ग्लेशियर से होता है। काली नदी का उद्गम काला पानी नामक स्थान से होता है। अलकनंदा नदी का उद्गम आपको बताइए दोस्तों कहाँ से होता है? सतोपंथ ग्लेशियर चमोली से होता है। मंदाकिनी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? मंदाकिनी नदी का उद्गम केदारनाथ से होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों अड़तीसवां कि अवधेश कौशल का संबंध किससे है? साहित्य, वैज्ञानिक, पर्यावरण या फिर राजनीति? तो अवधेश कौशल का संबंध दोस्तों पर्यावरण से माना जाता है। प्रसिद्ध पर्यावरणविद के रूप में दोस्तों अवधेश कौशल जी को जाना जाता है, ठीक है। और रूलक नामक एक जो संस्था है दोस्तों, एक एनजीओ है जिसका नाम है रूरल लिटिगेशन एंड एंटाइटमेंट केंद्र, ठीक है। तो जो ये रूलक है इसके संस्थापक के रूप में भी दोस्तों हमारा अवधेश कौशल को ही जाना जाता है, ठीक है। और उन्नीस में दोस्तों इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अवधेश कौशल का संबंध पर्यावरण से एक तो इंपॉर्टेंट है, और इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया था? उन्नीस सौ छियासी में दोस्तों इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ठीक है। और रूलक जो एक एनजीओ है दोस्तों, उसके संस्थापक के रूप में भी इन्हें जाना जाता है। और इस रूलक की फुल फॉर्म अगर पूछी जाएगी तो इनका पूरे फुल फॉर्म है रूरल लिटिगेशन एंड एंटाई एंटाइटलमेंट केंद्र, ठीक है। तो एक बार फिर से आप नोट कर लीजिएगा, रूरल लिटिगेशन एंड एंटाइटेलमेंट केंद्र, एंटाइटलमेंट केंद्र, ठीक है। यह रूलक की फुल फॉर्म है और इसके संस्थापक के रूप में इन्हीं को जाना जाता है। और अवधेश कौशल को ही दोस्तों द वीक पत्रिका के द्वारा 2003 में मैन ऑफ द ईयर के लिए भी चयनित किया था। मैन ऑफ द ईयर 2003 के लिए किस पत्रिका ने? द वीक पत्रिका ने इन्हें मैन ऑफ द ईयर चयनित किया था और पर्यावरणविद के रूप में इनका संबंध जाना जाता है। अगले प्रश्न की बात करते हैं उनतालीसवां, रमणी वेदिनी बाल पाटा बुग्याल कहाँ स्थित है? चमोली, उत्तरकाशी, रुद्रप्रयाग या फिर बागेश्वर? तो रमणी, वेदिनी बुग्याल, बालपाटा बुग्याल यह सभी हमारे कहाँ स्थित है दोस्तों? चमोली जनपद में स्थित है, ठीक है। वेदिनी बुग्याल दोस्तों जिसे वेदों के प्रणयन स्थल के बुग्याल के रूप में भी जाना जाता है, यह भी कहाँ स्थित है दोस्तों? हमारा चमोली जनपद में ही स्थित है, ठीक है। अब चमोली जनपद में दोस्तों बहुत सारे बुग्याल हैं, नोट करना चाहते कर सकते हैं। रमणी बुग्याल हो गया, वेदिनी बुग्याल, जहाँ से वेदों की उत्पत्ति दोस्तों ऐसा माना जाता है कि वेदिनी बुग्याल से ही हुई है, तो वेदिनी बुग्याल इंपॉर्टेंट है। तो वेद, वेदों के प्रणयन स्थल के रूप में भी वेदिनी बुग्याल को जाना जाता है। कहाँ पे स्थित है? चमोली में ही स्थित है। बाकी बालपाटा बुग्याल, रमणी बुग्याल ये भी कहाँ स्थित है? चमोली जनपद में ही स्थित है। चमोली जनपद की स्थापना कब हुई थी? चौबीस फरवरी उन्नीस सौ साठ को दोस्तों हमारा चमोली जनपद की स्थापना हुई थी। चमोली के साथ साथ दोस्तों उत्तरकाशी और पिथौरागढ़ जनपद की स्थापना भी चौबीस फरवरी उन्नीस सौ साठ को ही हुई थी, ठीक है। और चमोली जो जनपद है दोस्तों वह अलकनंदा नदी के किनारे स्थित है, ये आपको याद रखना है। और चमोली के बारे में आपको एक दो फैक्ट और दोस्तों याद रखना है। रमणी बुग्याल, वेदिनी बुग्याल, बालपटा बुग्याल, पातर नचौनिया बुग्याल, क्वारी पास बुग्याल, गोरसों बुग्याल, औली बुग्याल, रुद्रनाथ बुग्याल, सतोपंथ बुग्याल, घसौनी माणा बुग्याल, रताकोण माणा बुग्याल, लक्ष्मीवन बुग्याल, कैला बुग्याल, ये सभी हमारा दोस्तों चमोली जनपद में ही स्थित हैं। तो आंसर हो जाएगा चमोली। और अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों चालीसवां कि पुष्पहार, चौदह फेरे और अतिथि नामक किसकी प्रसिद्ध रचनाएं हैं? मन्नू भंडारी, गौरापंत सिवानी, मृणाल पांडे या फिर महादेवी वर्मा। तो पुष्पहार, चौदह फेरे, अतिथि, ये जो प्रसिद्ध रचनाएं हैं दोस्तों यह किसकी हैं? गौरापंत सिवानी जी की यह रचनाएं हैं। पुष्पहार, चौदह फेरे, अतिथि, ये जो रचनाएं हैं किसकी हैं? गौरापंत सिवानी जी की हैं। गौरापंत सिवानी दोस्तों हिंदी की एक प्रसिद्ध कहानीकार और उपन्यासकार के रूप में जानी जाती है। और इन्हें दोस्तों कभी-कभी सिर्फ आपको शिवानी नाम भी देखने को मिलेगा, शिवानी नाम से भी जाना जाता है। और इनका पूरा नाम था गौरा पंत, गौरा पंत इनका पूरा नाम था। तो प्रश्न एग्जाम में बस पूछा जाता है शिवानी नाम से किसे जाना जाता है, तो गौरा पंत को शिवानी नाम से ही जाना जाता है, क्योंकि अपना जो लेखन थी वह शिवानी नाम से ही करती थी, ठीक है। अगर गौरा पंत शिवानी की बात करें दोस्तों तो इनका जन्म हुआ था सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ तेईस को, एग्जाम में पूछा गया है सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ तेईस को दोस्तों गौरा पंत शिवानी का जन्म हुआ था राजकोट गुजरात में, और इनकी मृत्यु हुई दो हज़ार तीन में, ठीक है। अब इनके दोस्तों कुछ प्रसिद्ध रचनाएं हैं, जैसे कि पुष्पहार हो गया, चौदह फेरे हो गया, अतिथि हो गया। इसके अलावा दोस्तों कृष्णकली हो गया, कालिंदी हो गया, और स्वयं सिद्धा, विषकन्या, शिवानी की श्रेष्ठ कहानियाँ, झरोखा, मृणबाला की हंसी, अपराधिनी, पुष्पहार, विषकन्या और अमोदर शांति निकेतन, मृतिकलश, बाकी इनकी एक दोस्तों आत्मकथा भी है, सुनहु तात यह अमर कहानी, यह इंपॉर्टेंट है। गौरा पंत सिवानी की आत्मकथा का नाम क्या है? सुनहु तात यह अमर कहानी इनकी आत्मकथा का नाम है, ठीक है। बाकी अन्य भी कई रचनाएं हैं दोस्तों इनकी, जैसे कि रति विलाप हो गया, आकाश हो गया, स्वयं सिद्धा हो गया, भैरवी हो गया, चल खुसरो घर अपने, पूतों वाली, अतिथि, कालिंदी, ये सभी इनकी क्या है प्रसिद्ध रचनाएं हैं, ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। अब दोस्तों आपके होमवर्क के क्वेश्चन है, आज के दो होमवर्क के क्वेश्चन है। उत्तराखंड अल्पसंख्यक आयोग का गठन कब किया गया था? 2001, 2003, 2005 या फिर 2004। और दूसरा आपका होमवर्क का क्वेश्चन है कि Himalayan institute hospital trust Jolly Grant की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो दोस्तों आज के हमने दस प्रश्न पढ़े हुए हैं और मैं इतनी आपको गारंटी दे सकता हूँ कि जिस भी छात्र ने सीरियसली ये सारे पॉइंट नोट किए होंगे या ध्यान से पढ़े हुए होंगे तो सौ से ज़्यादा प्रश्न आपके कवरअप हुए हैं, सौ से ज़्यादा या डेढ़ सौ से ज़्यादा भी प्रश्न दोस्तों यहाँ पे कवरअप हो सकते हैं। तो सभी चीज़ें मैंने आपको एक एक पॉइंट व्यू करके बताने की कोशिश की हुई है। और पोस्टमार्टम क्लासेस का दोस्तों हमारा मतलब ही यही होता है कि हम सारे क्वेश्चंस का पोस्टमार्टम करते हुए चलते हैं, इसीलिए हमारी ये वीडियोज काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।